मुंबई के Shivaji Park में दशहरा रैली पर छिड़ा संग्राम खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है, बल्कि अब तो ये लड़ाई कोर्ट तक आ गई है। BMC ने ShivSena प्रमुख उद्धव ठाकरे और मुख्यमंत्री Eknath Shinde दोनों ही पक्षों को अनुमति देने से इनकार कर दिया है। BMC की तरफ से आए इस फैसले के बाद उद्धव कैंप ने हाईकोर्ट का रुख किया है, जिसके बाद ये मामला और गर्मा गया है।
महाराष्ट्र का Shivaji Park सियासत का वो अड्डा है जहां राजनीतिक दल अपनी अपनी ताकत को दिखाते हैं और खासकर दशहरे पर वो मौका आता है जब रावण दहन के साथ राजनीतिक पारा चढ़ने लगता है। लेकिन इस बार तो दशहरा के आने से पहले ही सियासत गर्मा गई है। इसकी वजह रैली को न मिलने वाली अनुमति है, जिसे लेकर अब ShivSena ने कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। दरअसल ShivSena प्रमुख उद्धव ठाकरे और मुख्यमंत्री Eknath Shinde ही Shivaji Park में दशहरा रैली का आयोजन करना चाहते हैं, लेकिन BMC ने अनुमति नहीं दी है। BMC की तरफ से आए इस फैसले के बाद उद्धव कैंप ने हाईकोर्ट का रुख किया है। उन्होंने याचिका में अनुमति देने के लिए BMC को निर्देश जारी करने के लिए कहा है। याचिका में कहा गया कि BMC को आवेदन देने के 20 दिनों के बाद भी फैसला लिया जाना बाकी है। याचिका में बताया गया कि ShivSena साल 1966 से हर साल दशहरे पर आयोजन कर रही है। दिवंगत बाल ठाकरे ने 1966 में ही ShivSena का गठन किया था, उसके बाद से ही ये सिलसिला जारी है। हालांकि कोरोना महामारी के चलते आयोजन दो साल से रुका हुआ है, मगर इस बार हमें अनुमति मिलनी चाहिए। इधर बागी कैंप ने भी एक याचिका दायर की है। दोनों याचिकाओं पर कोर्ट में शुक्रवार को सुनवाई होगी। वहीं BMC का कहना है कि अगर किसी एक गुट को अनुमति दी जाती है तो मौके पर कानून व्यवस्था बिगड़ सकती है। अब BMC तो अनुमति देने से इनकार कर रही है, जिसके बाद मामला कोर्ट तक पहुंच गया है। अब देखना होगा कि अदालत क्या फैसला लेती है। dblive ki report.